हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Create Wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे IEX की। IEX पे जिस पे पहले भी हमने काफ़ी वीडियोज़ बनाई हैं और बताया था कि ऊपर के लेवल पे ये रेजिस्टेंस फेस कर रहा है और स्टॉक जो है जब तक उस रेजिस्टेंस को ब्रेक नहीं करेगा तब तक स्टॉक ऊपर नहीं जा सकता है। तो कहाँ पर रेजिस्टेंस फेस कर रहा है उसके ऊपर हम बात करते हैं। देखिए ये जो रेजिस्टेंस लेवल है आपको क्लियरली दिखाई दे रहा होगा कि रेजिस्टेंस ये मल्टीपल टाइम इसके आसपास गया है। वीकली चार्ट है इसलिए कैंडल्स ऐसी दिखाई दे रही हैं और यहाँ पर भी इस रेजिस्टेंस नीचे से जब बाउंस बैक किया था इसी लेवल तक गया और उसके बाद फिर नीचे आया। तो अभी जो है बिल्कुल अपने सपोर्ट जोन के आसपास ही स्टॉक जो है पहुंचता हुआ नजर आ रहा है। सपोर्ट जोन से थोड़ा सा ऊपर है बट सपोर्ट जोन के आसपास ही पहुंचता हुआ नजर आ रहा है। इसके बाद देखिए ये जो दो लाइंस हमने ड्रॉ की हैं ट्रेंड लाइंस, पहले इन्हीं लाइंस की काफ़ी इंपॉर्टेंस थी वीकली चार्ट पे। अब देखिए इन लाइंस के बीच में इसने काफ़ी टाइम निकाला है, यहाँ पर सपोर्ट लेता हुआ नजर आया और यहाँ पर रेजिस्टेंस, जैसे ही इस लाइन को ब्रेक किया तो एक अच्छा मोमेंटम इसका बना है। तो ये दोनों ही लाइन्स हमने आगे ड्रॉ की हैं, एक्सटेंड की हैं और पहले भी स्टॉक जो है जब ऊपर से नीचे की तरफ आया इसी लाइन के ऊपर इसने सपोर्ट लिया था। अगर इसको ब्रेक करता तो नेक्स्ट सपोर्ट लेवल यहाँ पर निकल कर आता था। तो यहाँ पर जो देखते हैं वीकली चार्ट के ऊपर आर एस I forty four के आसपास की है, जो कि वीक स्ट्रक्चर को शो कर रही है कि अभी स्ट्रेंथ उतनी नहीं है जितनी पहले इसके अंदर थी ऊपर जाने के लिए। और यहाँ पर देखिए जो चार्ट स्ट्रक्चर आपको क्लियर दिखाई देगा IEX का इस टाइप से दिखाई दे रहा है, एक डिसेंडिंग ट्रायंगल की तरह है। जो हाई बन रहे थे आप देखिए पहले हाई यहाँ पर बना, फिर हाई यहाँ बना, फिर यहाँ पर हाई बना और फिर यहाँ पर हाई बना। तो हाई जो जब लो बनने स्टार्ट हो जाते हैं तब एक डिसेंडिंग ट्रायंगल की फॉर्म लेता हुआ नजर आता है। तो यहाँ पर देखिए जो ऊपर का स्ट्रक्चर है वो बिल्कुल आपको क्लियरली दिखाई दे रहा है और नीचे का जो सपोर्ट जोन है वो भी यहाँ पर दिखाई दे रहा है। 204 के आसपास का ये सपोर्ट जोन निकल कर आता है कि अगर 204 को स्टॉक जो है ब्रेक करता है तो स्टॉक काफ़ी वीक हो सकता है, 192 के लेवल तक भी जाता हुआ नजर आ सकता है। तो अभी 210 के आसपास काम कर रहा है, 204 के आसपास आपको नज़र रखनी है कि अगर 204 को अगर ब्रेक करता है स्टॉक तो स्टॉक जो है 192 के लेवल तक भी टच करता हुआ नजर आ सकता है। तो इन लेवल्स के ऊपर नज़र रखिए। अगर आप किसी भी टाइप की इसके अंदर ट्रेडिंग कर रहे हैं या इन्वेस्टमेंट का मन बना रहे हैं, इन्वेस्टमेंट का मन बना रहे हैं, तो इस लाइन को जब ये क्रॉस करके ऊपर निकलेगा तभी आपको इन्वेस्टमेंट करना है, पैसा लगा सकते हैं, क्योंकि जब तक इस लाइन के ऊपर नहीं निकलेगा तब तक आप पैसा वैसे भी नहीं बना सकते और जब स्टॉक ऊपर जाएगा तभी पैसा बनता है। तो जब स्टॉक इस लाइन के ऊपर ही नहीं जा रहा है तो पैसा लगा के कोई अभी फ़ायदा नहीं है। तो इस लाइन के ऊपर नज़र रखिए, जब इस लाइन के ऊपर क्रॉस करेगा तभी इसके अंदर पैसा लगाइए। अगर इस लाइन को क्रॉस नहीं करता है, स्टॉक और वीक होता है तो हो सकता है ये और नीचे आता हुआ नजर आए। तो यहाँ पर सपोर्ट जोन 204 रुपये के आसपास का है, बिल्कुल नज़र रख के चलिए। अगर 204 को ब्रेक करता है तो 192 के लेवल तक भी ये टच करता हुआ नज़र आ सकता है। ऊपर के लिए इस लाइन के ऊपर नज़र रखिए, जब इस लाइन को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा तभी इसके अंदर कुछ फ़ायदा होगा। यहाँ पर बाउंस बैक जरूर आ सकता है इन लेवल्स के ऊपर और इस लेवल के ऊपर टच कर सकता है। देखिए यहाँ पर भी बाउंस बैक आया था और इस लाइन को ही टच किया, अगेन यहाँ पर बाउंस बैक आ सकता है, इस लाइन को टच कर सकता है और फिर स्टॉक थोड़ा सा नीचे आ सकता है। तो इस टाइप के चार्ट पैटर्न में यही होता है कि जो आ, सपोर्ट जोन के आसपास आने के बाद दो तीन बार बाउंस बैक आता है। अगर रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है तो मोमेंटम बनेगा, अगर अगेन रिजेक्ट होता है तो नीचे सपोर्ट के आसपास आता हुआ नजर आएगा। 204 के लेवल पर नजर रखिए, इस लाइन के ऊपर ड्रॉ करके रखिए अपने चार्ट में। किसी भी टाइप का आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए होगा। Thank you, धन्यवाद।